आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BHIC 103 यानी BHIC 103 के लास्ट फाइव ईयर के Question Paper को देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने इसकी क्लासेस भी पढ़ा रखी हैं, आप उस क्लास को अगर आप देख लेते ना, दो घंटे मैंने पूरी क्लास पढ़ा दी है, अगर आपने उसको देख लेना तो आपका एग्जाम आसानी से निकल जाएगा। ठीक है, आज इस वीडियो में खास तौर से प्रीवियस ईयर के Question Paper दिखाने वाला हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और इन सभी क्वेश्चनों को आपको जरूर करके जाना। तो यहाँ पर देखिएगा BHIC 103, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा ये बीए हिस्ट्री ऑनर्स वाले स्टूडेंट के लिए रहेगा। ठीक है, ये जो Question Paper, पहला Question Paper देखिए कब का है, जून 2023 का Question Paper है। कब का है भाई मेरे, जून 2023 का। देखिएगा BHIC 103 भारत का इतिहास पार्ट टू यानी सेकंड रहेगा। आपका जो एग्जाम होगा ना, सौ नंबर का पेपर होगा। कितने नंबर का पेपर होगा, सौ नंबर का आपका एग्जाम होगा। ठीक है, और कितने टाइम का होगा, तीन घंटे का आपका एग्जाम रहने वाला। ठीक है, नोट्स में देखिएगा नहीं क्या आपको दो खंड दिए गए हैं, यानी खंड भाग एक में चार क्वेश्चन है, भाग दो में चार क्वेश्चन है, यानी टोटल आठ क्वेश्चन आते हैं। आठ में से आपको पांच ही क्वेश्चन करना है। क्या बोल रहा हूँ, आठ में से आपको सिर्फ पांच क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, चार सौ शब्द सीमा रहने वाली है। ठीक है, और बीस बीस नंबर के आपके क्या रहेंगे, सारे क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिएगा भाग एक में देखिएगा, पहला क्वेश्चन क्या देखिएगा हमारा क्या है, तमिलकम शब्द का अर्थ क्या है। आरंभिक ऐतिहासिक काल में तमिलकम क्षेत्र में मुखिया तंत्र के उदय की चर्चा कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा क्या है हमारा, दो सौ ईस्वी से लेकर के तीन सौ ईस्वी के मध्य में व्यापार और शहरी केंद्रों के विस्तार की विभिन्न पहलुओं की चर्चा कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, उत्तर भारत में उत्तर गुप्त काल में क्षेत्रीय शक्तियों के उदय पर चर्चा कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन जो आपका रहेगा, इसमें क्या आपको टिप्पणी करनी है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर आपको दो सौ शब्दों में, कितने, दो सौ शब्दों में आपको क्या करनी है, टिप्पणी करनी है। तो जैसे इसमें चार दे रखा है, जैसे का है कुषाण, खाप का है तीन प्रणाली, गाप का है सप्तवाहन कालीन समाज, और घ आपका जो रहेगा गुप्त प्रशासन। यानी इन चारों में से आपको कोई भी एग्जाम में दो लिखना रहेगा। ये दस दस नंबर के रहेंगे। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। भाग दो में देखिएगा, भाग दो में देखिएगा, आ जाइए। पांचवा क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, पूर्व मध्यकालीन दक्षिण भारत में शिल्प उत्पादन की प्रकृति पर चर्चा कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है। छठा क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्या है, महाकाव्य और पुराण पर एक निबंध लिखे। महाकाव्य और पुराण पर निबंध लिखना बीस नंबर का क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन देखिए हमारा क्या रहेगा, प्रारंभिक भारत के परिप्रेक्ष्य में पर्यावरण, वन और जल संसाधनों की चर्चा कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो हमारा रहेगा आठवां क्वेश्चन देखिए, जैसे चौथा क्वेश्चन रहता है वैसे ही आठवां क्वेश्चन रहता है। इसमें भी आपको क्या करनी है, टिप्पणी करनी है। क्या करनी है, दो सौ शब्दों में टिप्पणी करनी है। देखिएगा का क्या हमारा, भक्ति पंथ, खा हमारा रहेगा आर्यभट्ट प्रथम, गा हमारा रहेगा शैलकृतिक स्थापत्य और घा हमारा जो रहेगा क्या है, गुप्त और उत्तर गुप्त काल में महिलाओं की स्थिति क्या है। यानी इन चारों में से, यानी का, खा, गा, घा में से आपको कोई भी एग्जाम में दो लिखना रहेगा, जो आपका आठवां क्वेश्चन आता है। देखो एग्जाम में आठ क्वेश्चन आते हैं, आठ में से आपको कोई भी पांच क्वेश्चन करना, क्या करना भाई मेरे, आठ में से सिर्फ पांच ही क्वेश्चन लिखना रहता है, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, क्वेश्चन देख लो किस हिसाब से आता है और आपको आइडिया हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला Question Paper देख लेते हैं। तो नेक्स्ट Question Paper देखिए हमारा क्या रहेगा, BHIC 103। क्या है, BHIC 103 यानी 103। देखिएगा ये दिसंबर 2022 का Question Paper, कब का, दिसंबर 2022 का Question Paper रहेगा। देखिएगा यहाँ पर BHIC 103 भारत का इतिहास पार्ट टू, सौ नंबर का एग्जाम होगा, तीन घंटे का क्या रहेगा आपका एग्जाम रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर नोट्स में देखिएगा पांच क्वेश्चन करने हैं आपको, कितने, पांच, चार सौ शब्दों में लिखना है, यानी एक क्वेश्चन को कम से कम चार पेज लिखना है, जैसे एक पन्ना होता ना आगे और पीछे, इस हिसाब से लिखेगा, ठीक है। प्रत्येक खंड में कम से कम दो प्रश्न चुनना है, यानी पहले खंड में से दो क्वेश्चन करना है, दूसरे खंड में से तीन क्वेश्चन, यानी किसी भी खंड में से, यानी प-, चाहे पहले खंड में से दो क्वेश्चन कर दो, चाहे तीन कर दो, चाहे दूसरे में से दो कर दो, तीन कर दो, यानी तीन और दो के हिसाब से आपको टोटल पांच क्वेश्चन करने हैं। सभी क्वेश्चन कितने नंबर के हैं, बीस बीस नंबर का रहने वाला है। तो देखिएगा खंड एक में पहला क्वेश्चन देखिएगा क्या हमारा है, कुषाण कौन थे, कुषाण साम्राज्य के विस्तार की विवेचना कीजिए। क्या थे, कुषाण कौन थे, कुषाण साम्राज्य का विस्तार क्या है उसकी विवेचना करना है, बीस नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, तमिलकम के आर्थिक और सामाजिक संगठन की प्रारंभिक ऐतिहासिक काल के संदर्भ में चर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, गुप्त प्रशासन की प्रकृति क्या है, जो गुप्त साम्राज्य है उसका प्रशासन कैसे था बताना है, बीस नंबर का क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, हमारा जो चौथा क्वेश्चन देखिएगा क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर क्या करनी है, दो सौ शब्दों में आपको क्या करनी है, टिप्पणी करनी है, चर्चा करनी है। जैसे का हमारा का क्या है, इंडो ग्रीक, खा रहेगा सातवाहन प्रशासन, गा आपका हर्षवर्धन और घा आपका जो रहेगा गुप्तों का पतन। यानी इन का खा गा घा में से चारों में से आपको कोई भी दो करना है, यानी का दस नंबर का, खा दस नंबर का, गा दस नंबर का, घा दस नंबर, दस दस नंबर के सारे हैं, इसमें से दो करना रहेगा, ठीक है। अब चलिए अगला देख लेते हैं, भाग दो में देखिएगा, खंड दो में देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन देखिएगा। पांचवा क्वेश्चन क्या है, व्यापार और शहरीकरण के ह्रास और विशेष संदर्भ में उत्तर गुप्त काल में हुए आर्थिक परिवर्तन, यानी उत्तर गुप्त काल में कौन कौन से आर्थिक परिवर्तन हुए वो बताने, बीस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। छठा क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन की विशेषता क्या है। भाई भक्ति आंदोलन की कौन कौन सी विशेषता, जैसे राजनीतिक विशेषता है, सामाजिक विशेषता है, आर्थिक विशेषता है, सामाजिक, ये भक्ति आंदोलन की विशेषता बतानी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, आर्यभट्ट प्रथम और भास्कराचार्य के संदर्भ में भारत में वैज्ञानिक उपलब्धि को चर्चा करो, यानी आर्यभट्ट ने और भास्कराचार्य ने किस प्रकार से भारत में वैज्ञानिक उपलब्धियाँ प्राप्त की थी, इसको बताना है। ये बीस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। और आठवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है, निम्नलिखित पर किन्हीं 200 शब्दों में आपको क्या करनी है, संक्षिप्त टिप्पणी करनी है। जैसे का क्या हमारा का रहेगा, पौराणिक हिंदू धर्म, खा हमारा है प्रकृत प्राकृतिक और पाली भाषा है, गा हमारा है गणितक, और घा हमारा जो है तंत्र साहित्य। यानी का खा गा घा में से आपको कोई भी क्या करना रहेगा, दो लिखना रहेगा। यानी टोटल आठ क्वेश्चन आएगा, आठ में से आपको क्या करना है, कोई भी पाँच क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। इसी टाइप का इस बार भी आपका एग्जाम का Question Paper आने वाला है, ठीक है। चलिए अगला Question Paper देख लेते हैं। नेक्स्ट Question Paper देखिए क्या है, BHIC 103 यानी BHIC 103 ये आपका सब्जेक्ट कोड है। अरे जून 2022 का Question Paper, कब का, जून 2022 का Question Paper है, ठीक है। ये देखिएगा BHIC 103 भारत का इतिहास पार्ट टू रहने वाला है, ठीक है। आपका जो एग्जाम होगा सौ नंबर का एग्जाम होगा, तीन घंटे का पेपर रहने वाला है, ठीक है। नोट्स में वही बातें लिख रखी जो मैंने आपको पहले बताया है, बट एग्जाम जब देने जाओगे ना तब आपको नोट्स एक बार जरूर पढ़ना, इस बात को भूलना मत, ठीक है। आप क्वेश्चन देख लेते, पहला क्वेश्चन देखिएगा, भाग एक में पहला क्वेश्चन देखो। पहला क्वेश्चन क्या, कुषाण कौन थे, उनकी सांस्कृतिक और सैन्य उपलब्धि बताओ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुषाण कई बार आ चुका है, इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक, पढ़ के जरूर जाना। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, भारत में मौर्य काल एवं मौर्य काल के उपरांत व्यापार और शहरीकरण बताओ। मौर्य काल में व्यापार कैसे होता था और शहरीकरण कैसे हुआ, ये बताना, बीस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, सात वाहनों के उदय के विषय में वाद विवाद की समीक्षा कीजिए, सात वाहनों की बस्ती प्रारूप की चर्चा कीजिए। तो सात वाहन काफी इंपॉर्टेंट है, सात वाहन आ सकता है। दूसरा आपसे तमिलाहम पूछा जा सकता है, क्या आ सकता है, सात वाहन या तमिलाहम आपके लिए एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आ सकता है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिए हमारा क्या रहेगा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर क्या करनी है आपको, चर्चा करनी है, टिप्पणी करनी है। जैसे पहला क्या देखे, इंडो, इंडो ग्रीक काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार को, दो तीन बार क्वेश्चन आ गया। खा आपको क्या रहेगा, तीनों प्रणाली, तीनों प्रणाली काफी इंपॉर्टेंट है, आ सकती है। गा हमारा क्या रहेगा, हर्षवर्धन और कन्नौज का उदय। और घा हमारा क्या है, उत्तर भारत में गुप्तों के उदय के उपरांत कौन कौन से राज्य थे। यानी इन काखा गाघा में से कोई भी आपको एग्जाम में क्या करना पड़ेगा, दो लिखने पड़ेंगे, ठीक है। चलिए भाग दो में देख लीजिए, भाग दो में देखिए पांचवा क्वेश्चन क्या है, आरंभिक मध्यकालीन भारत में शिल्प और शिल्पकार के स्थिति का प्रकाश डालिए। शिल्प और शिल्पकार काफी इंपॉर्टेंट है आरंभिक मध्यकालीन भारत का, बीस नंबर का क्वेश्चन है पांचवा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखो रिपीट हो गया ना, 200 से लेकर के 300, देखिए 200 से लेकर के 800 ईसी तक मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति, महिलाओं की स्थिति को लेकर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, काफी आसान क्वेश्चन है। बाकी इन सब क्वेश्चनों को मैंने पढ़ा भी रखा है, अगर आप चैनल पर जाओगे ना अगर आप लोग, मैं बता देता हूं, अगर आप चैनल पर जाओगे, देखो ये चैनल आ गया है, ठीक है, चैनल पर अगर आप आओगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मैंने क्लासेस पढ़ा रखी है, देखो चैनल पर आने के बाद आपको होम पर जाना है, जैसे वीडियो है, शॉर्ट्स है, लाइव है, आपको प्लेलिस्ट में जाना है। जैसे आप चैनल की प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में जाओगे तो प्लेलिस्ट में देखिएगा हिस्ट्री ऑनर्स लिखा हुआ है। जैसे आप चैनल की प्लेलिस्ट में गए, हिस्ट्री ऑनर्स लिखा है, इस पर क्लिक करना है और हिस्ट्री ऑनर्स को क्लिक करते ही यहाँ पर देखिएगा BHIC 103 और BHIC 101 और 104 का भी वीडियो पड़ा हुआ है। अगर आप देखो BHIC 101, BHIC 102, BHIC 103 और BHIC 104, मैंने पूरी किताब पढ़ा रखी है, आप इस वीडियो को जाकर के जरूर देख सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो मैं जरूर कह सकता हूं कि आप सभी का जो एग्जाम होगा ना बहुत अच्छा जाएगा। देखिएगा BHIC 103 का जो मैंने ना दो घंटे का मैंने वीडियो बना रखा है, इस दो घंटे की क्लास देखने के बाद आप सभी का जो एग्जाम होगा ना बहुत अच्छा जाने वाला है, इसको जरूर देख लेना, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। देखिएगा सातवां क्वेश्चन देखिएगा क्या हमारा रहेगा, गुप्त और गुप्तों के बाद के काल में अर्थव्यवस्था एवं व्यापार में उत्पन्न परिवर्तनों पर प्रकाश डालिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन हमारा देखिएगा क्या रहेगा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर आपको क्या करनी है, टिप्पणी करनी है, ठीक है। देखिएगा दस दस नंबर करेगा, पहला क्या का क्या है, पाली। खा हमारा रहेगा मौर्य काल के बाद कला और वास्तुकला। गा हमारा क्या रहेगा, जैसे वैष्णव धर्म और अवतारवाद सिद्धांत। और घा हमारा क्या रहेगा, प्राचीन भारत में वन और पति नजरिया, ये बताना है। यानी इन चारों में से आपको क्या करना पड़ेगा, कोई दो लिखना पड़ेगा। यानी इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो आठ क्वेश्चन आता है, आठ में से आपको पांच क्वेश्चन लिखना है। अभी तक मैंने आपको तीन Question Paper दिखा दिया है, ठीक है। चलिए चौथा Question Paper भी दिखा देता हूं। तो देखिएगा ये हमारा चौथा Question Paper है, देख लीजिएगा BHIC 103, ये दिसंबर 2020 का Question Paper, कब का, दिसंबर 2020 का है। देखिएगा BHIC 103 भारत का इतिहास पार्ट टू, सौ नंबर का एग्जाम होगा, तीन घंटे का एग्जाम होगा। नोट्स में वही बातें लिख रखी है जो मैंने आपको पहले बताया था, बट एग्जाम में नोट्स पढ़ना काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भाग एक में देखिएगा, पहला क्वेश्चन देख लो, 200 बीसी से लेकर के 300 ईसी तक मध्यकाल में सात वाहनों के विशेष संदर्भ में क्षेत्रीय शक्तियों का उदय। तो सात वाहन जो काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम में जरूर आ सकता है भाई, सात वाहनों को लेकर के। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, 200 ईसी बीसी से लेकर के 300 ईसी तक मध्यकाल, मध्य में व्यापार और शहरीकरण। तो व्यापार और मैं नहीं, मध्यकाल में व्यापार और शहरीकरण कैसे हुआ था, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, गुप्तों की अर्थव्यवस्था और समाज की विशेषता बताओ। नहीं, गुप्त काल में अर्थव्यवस्था कैसे थी और समाज कैसे था, ये बताना है। ये मैंने पढ़ा रखा, आप उस वीडियो को देखोगे ना तो उसमें आपको सारा मिल जाएगा, ठीक है।
चौथा क्वेश्चन देखिएगा क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर क्या करनी है, आपको चर्चा करनी है। जैसे पहला हमारा क्या सुंग, खा हमारा क्या, खा जो रहेगा तमिलकम में आरंभिक राज्य निर्माण, घा हमारा क्या है, क्या रहेगा हर्षवर्धन एवं कन्नौज का उदय, देखो क्वेश्चन रिपीट होगा। और घा हमारा क्या रहेगा आरंभिक एवं मध्यकालीन भारत में शिल्प और शिल्पकार। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ। भाग दो में देखिएगा क्या रहेगा, पांचवा क्वेश्चन क्या है, 200 बीसी से लेकर के 750 ई तक मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति। भाई महिलाओं की स्थिति काफी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ठीक है। छठा क्वेश्चन देखिएगा, तीसरे शहरीकरण की, तीसरे शहरीकरण को परिभाषित कीजिए, इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या थी बताना, 20 नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन क्या रहेगा देखिएगा, 200 बीसी से लेकर के 800 ईसी के मध्य वास्तुकला के क्षेत्र पर, यानी वास्तुकला के, वास्तुकला के क्षेत्र पर विकास पर प्रकाश डालिए, 20 नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। और आठवां जो हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में आपको किन्हीं दो पर क्या करनी है, टिप्पणी करनी है, यानी चर्चा करनी है। का हमारा है संस्कृत भाषा, खा हमारा हो जाएगा भक्ति पंथ यानी भक्ति आंदोलन, गा हमारा है आर्यभट्ट, और घा हमारा जो हो जाएगा क्या रहेगा 200 बीसी से लेकर के 800 ईसी के मध्य पर्यावरण के प्रति नजरिया क्या है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकते हैं और इसको अच्छे से तैयारी आप सबको जरूर करके जानी है। बाकी आप लोग अगर चैनल पर आओगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी अगर आप आओगे प्लेलिस्ट में, मैंने क्लासेस पढ़ा रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाकर के BHIC 103 की अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में अगर आओगे तो वहां पर आपको हिस्ट्री ऑनर्स की प्लेलिस्ट मिलेगी। हिस्ट्री ऑनर्स की जैसे आप प्लेलिस्ट को क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सारी आपको क्लास मिल जाएगी। हिस्ट्री ऑनर्स जो फर्स्ट ईयर के हैं BHIC 101, BHIC 102 और आपका जो पेपर है BHIC 103 का, ये आपको मिल जाएगा। बल्कि BHIC 101 और 104 की भी मैंने क्लासेस करवा रखी है, आप इसको भी जाकर के जरूर तैयारी कर सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे से जरूर पूछ लीजिएगा। बाकी किसी और सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो भी मुझे जरूर बता देना, ठीक।